ठीक है, याद करने का तरीका भी बहुत सिंपल है। जैसे जो इक्वेशन था वो ऐसे था, a one x square plus b one x plus c one is equals to zero, ये एक इक्वेशन था और दूसरा इक्वेशन था ऐसे करके b two x plus c two is equals to zero. अगर इन ब्रैकेट्स में हमें पहला पहला टर्म याद रहे तो दूसरा टर्म तो अपने आप लिख सकते हैं उसी को इंटरचेंज करके। जैसे यहाँ पे ए के साथ वन है, बी के साथ टू है, जो उसका दूसरा टर्म है उसमें वन और टू इंटरचेंज हो गया, बी के साथ वन आ गया और ए के साथ टू आ गया। तो याद रखने के लिए तो इसको ऐसे करो, ये हो गया, ये हो गया एंड ये हो गया, ये मतलब वापस यहाँ आ गया, मतलब एक ब्रैकेट में ए वन बी टू हो गया, एक ब्रैकेट में बी वन सी टू हो गया और तीसरे ब्रैकेट में सी वन ए टू हो गया। यहाँ तक ठीक है। ये तो यहाँ से तो तीन ब्रैकेट लिखे गए। अच्छा, जो जो कॉर्नर वाले हैं, एक्सट्रीम वाले हैं, मतलब जो ए और सी, ये तो ए और बी बराबर बराबर वाले हैं, बी और सी बराबर बराबर वाले हैं, सी और ए जो है वो जो एक्सट्रीम वाले हैं वो लेफ्ट हैंड साइड पे एक स्क्वायर में रहेगा, बाकी दोनों ऐसे रहेगा। ये तो ऐसे ही बताया याद करने के लिए, ठीक है। पहले हमने क्या बोला, ऐसे करके एरो बना लिया याद रखने के लिए, याद रखने के लिए बताया रहा है। फिर उसके बाद जो एक्सट्रीम वाले हैं, मतलब जो कोने कॉर्नर्स वाले हैं, कोने वाले जो हैं, ए और सी वाला जो कॉम्बिनेशन है वो लेफ्ट हैंड साइड में आ जाएगा स्क्वायर के अंदर, राइट हैंड साइड में बाकी जो दो बच गए, ये ठीक है। तो ए वन बी टू वो ये आ गया, फिर आगे उसका पलट के, फिर बी वन सी टू वो ये आ गया, फिर आगे उसका पलट के। लेफ्ट हैंड साइड पे ए टू सी वन लिखो पहले, चाहे ए वन सी टू लिखो, वो एक ही बात है, ये अभी हमने डिस्कस किया था, ठीक है। तो इस कंडीशन को याद कर लिया। तो अभी तक हमने क्या क्या बोला कि अगर दोनों इक्वेशंस में कोफिशिएंट्स का रेशो इक्वल आ जाए, कोफिशिएंट्स का रेशो इक्वल आ जाए तो तो अगर कोफिशिएंट्स का रेशो इक्वल आ जाए तब तो क्या होगा कि दोनों रूट्स आइडेंटिकल हो जाएगा। That is equivalent of saying कि इक्वेशन इफेक्टिवली एक ही इक्वेशन लिखा हुआ है। मतलब अगर मैं एक ही दोनों इक्वेशन में एक्स का कोफिशिएंट वन बना दूं तो बाकी एक्स का कोफिशिएंट और कांस्टेंट टर्म दोनों सेम हो जाएगा। ये तो पहला कंडीशन था। दूसरा कंडीशन ये जो अभी लिखाया गया, इसको याद करना है, this is called common root condition. ये ठीक है, अगर एक रूट कॉमन है, इसी को what we call common root condition, या फिर इसको आगे I will refer as C R C, common root condition.
ठीक है, ओके, क्वेश्चन वन से find a if the equations x square minus say a plus 3 into x plus 4 is equals to 0 and x square minus 7x और plus 3a is equals to 0 have a common root. ठीक है, उसमें find value of a if the equation this and this have a common root. ठीक है, तो सबसे पहले तो लैंग्वेज इज वेरी इंपॉर्टेंट। उसने एग्जैक्टली वर्ड तो यूज़ ही नहीं किया, उसने तो बोला ए का वैल्यू बताओ अगर इन दोनों के बीच में एक रूट कॉमन आ जाए। उसने बोला कि अगर एक रूट कॉमन आ जाए, दूसरे के बारे में उसने बोला ही नहीं। मतलब इसका हम ये मतलब नहीं निकालेंगे कि एग्जैक्टली एक ही रूट कॉमन है। उसने बोला एक रूट कॉमन आ जाना चाहिए, बाकी कुछ भी हो। ठीक है, तो will check for both the things. मतलब हम इसको सॉल्व करते समय ऐसे बोलेंगे सोल्यूशन में, if both roots are in common then coefficients का रेशियो इक्वल होना चाहिए, तो आना चाहिए one upon one x square के कोफिशिएंट का रेशियो इज इक्वल्स टू आगे आना चाहिए a plus three upon seven is equals to आना चाहिए फोर अपॉन थ्री ए, ऐसा होना चाहिए। ठीक है, ऐसे होना चाहिए। माइनस माइनस यहाँ पे कैंसिल कर दिया, तो यहाँ से क्या आएगा, a plus three is equals to seven और a is equals to four. ठीक है, यहाँ से एंड यहाँ से क्या आएगा, one is equals to four upon three a, that implies a is equals to four by three. ठीक है, तो अगर दोनों रूट कॉमन है तो ये होल्ड करना चाहिए, ये होल्ड करना चाहिए तो फर्स्ट और सेकंड भी बराबर होना चाहिए, फर्स्ट एंड थर्ड भी बराबर होना चाहिए। तो a is equals to four and a is equals to four by three, दोनों एक साथ तो हो नहीं सकता। मतलब एक ने तो बोला कि a का वैल्यू चार होना चाहिए, दूसरे ने बोला कि a का वैल्यू फोर बाई थ्री होना चाहिए, तो ऐसा तो हो ही नहीं सकता। तो उसका मतलब क्या है, इट इज नॉट पॉसिबल कि दोनों रूट कॉमन हो जाए। This implies both roots can not be common.
Both roots cannot be common, दोनों रूट कॉमन नहीं होना चाहिए, नहीं हो सकता है ये, ठीक है। अब मान लिया एक रूट कॉमन है, ठीक है, अगर एक रूट कॉमन है जैसे x square minus a plus three into x plus four is equals to zero था, x square minus seven x plus three a is equals to zero, ठीक है। तो if exactly one root is common then apply CRC, common root condition. ठीक है, अब कॉमन रूट कंडीशन लगाया तो हमने क्या बोला था कि जो एक्सट्रीम वाले हैं, मतलब फोर को इस वन से मल्टीप्लाई किया, इस थ्री ए को इस वन से मल्टीप्लाई किया, तो थ्री ए माइनस फोर, इसका स्क्वायर तो एक तरफ हो गया, इज इक्वल्स टू दूसरे ब्रैकेट में ऐसे इन दोनों को मल्टीप्लाई किया तो माइनस सेवन, फिर माइनस इन दोनों को मल्टीप्लाई किया तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, plus a plus three into, फिर इन दोनों को मल्टीप्लाई किया तो आ जाएगा three a into a plus three, और अगर इन दोनों को मल्टीप्लाई किया तो फिर आ जाएगा plus twenty eight. I hope this is clear. ठीक है शायद, ठीक है, ये कंडीशन आ गया। जैसे कॉमन रूट कंडीशन लगाने के बाद आए, इसको ओपन कर लिया, लेफ्ट हैंड साइड से आ जाएगा nine a square minus twenty four a plus sixteen is equals to, इस पहले ब्रैकेट से आ जाएगा से ए माइनस फोर, दूसरे ब्रैकेट से आ जाएगा three a square plus nine a plus twenty eight I guess.